Hello students, आज हम मैस Pre-Primer में पढ़ेंगे After, Before and Between जो हम लोगों ने पहले भी No. 1 to 100 से बुक में पढ़ रखा है After मींस क्या होता है, बात में Before मींस क्या होता है, पहले और Between मींस क्या होता है बीच में तो यह exercise आभ खुश से करिएगा और आज आपको new topic बिताएंगे ascending order and descending order ascending order क्या होता है forward counting होता है descending order क्या होता है backward counting होता है ascending order क्या होता है small to big मतलब small number से big number होता है ascending order and descending order क्या होता है big to small ascending order क्या होता है forward counting हमने बताया भी आपको हुझ जैसे 123456789 इस सेक्वेंस में लिखेंगे ति हमारा एसेंडिंग ओडर हो जाएगा यह देखी सबसे स्मॉल नंबर है वन उसक बढ़ा है टू त्री ऐसे बढ़ते जा रहा है ना तो यह सेंडिंग ओडर क्या होता है फारवर्ड काउंटिंग होता है और इसको कैसे पस् ेंटिंग ओर्डर क्या हते है विग ट्विसमाल होता है जानसे यहां पर देहीं है नहां पर चॉल्ट क कउसे बीग नंबर गेंगे स्क्री एकर श्राइब यहां पर जो नमबर्स दिये हुए हैं इस ब्लॉक्स में हमको अरेंज करके असेंडिंग ओडर में राइट करना है असेंडिंग ओडर क्या आता है इस स्मॉल टू बिक सबसे पहले मिसमें देखें कि कौन से स्मॉल नंबर है वैं तो फर्स्ट हम लिखेंगे उसके बात क्या ह राइब टूराब टू से बीक्कॉनसे नमबर या पर फूर पिरेंगे द्ीज बनेंटिंग आटि में सबस्डी असेंडिंग ओडर की आता हैं बैक पानिंग क्या करेंगे फर्स्ट हम बीग इस नमबर राइट करेंगे, इसमें हम देखेंगे, बीग नमबर कौन सा है, 10, यह अब हम क्या राइट कर देंगे, 10, 10 की बात क्या है, 8, 8 से स्माल, 7, 7 से स्माल, 6, 5, 4, 3, 2, ओके, यह हमारा होगे, इसलिंग डिमें, लिक्रेंट, गी, बीग करना है, और राइट नमबर राइट करना है, और राइट नमबर तूआ टेंट यहाँपे पहले, ascending order हो गया और यह हमारा descending order हो गया नेक्स वर्क से पर आते हैं what comes before 10 से पहले कौन से निबर आएगा 9 यह आप खुशी write करिएगा what comes after and what comes in between यह exercise आप खुशी करिएगा और scan करके group में send करिएगा ओके बाई